सब्सक्राइब कीजे वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सीमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहीगा आपका दिन, सुरुवात करते हैं आज के सुवचार सी बार-बार गिरने में कोई बुराई नहीं है, बार-बार गिर के उठने का प्रयासना करना बुरा होता है अपना वैवार हमें इसा गडित के सुन्य की तरह रखें, जो स्वैम कोई कीमत नहीं रखता, लेकिन दूसरों के साथ जुडने पर उसकी कीमत बढ़ा देता है समश्याओं से निरास नहीं होना चाहिए, डट कर उसका सामना करना चाहिए, क्योंकि जिस समय कोई समश्य जन्म लेती है, साथ ही उसका समाधान भी जन्म लेता है, इसे लिए हिम्मत कभी नहारे आज का पंचांग, 22 सितंबर दो हचार तेईस दें शुक्रवार, भादर पदमास के शुक्रपक्च की सबतमीति थी, दोपहर एक बचकर पैतिस मिलट तक रहेगी, इसके उपरान अश्टमीति थी प्रारम हो चाहिएगी, जुएष्ठा नामक नक्षत्र, दोपहर तीन सी, ग्यारा बचकर 40 मिलट तक रहेगा, आज का भी जीत महुरत, अर्था दिन का सबसे सुपसम में, सुबह ग्यारा बचकर 48 मिलट से, बारा बचकर 36 मिलट तक रहेगा, आज अंदरमा वरिश्चिक रासी पर दोपहर तीन बचकर 34 मिलट तक रहेगी, इसके उपरान धनु राशी पर संचार करेगी, और आज शूर्य कन्या राशी पर रहेंगे, मकर राशे 22 सेतंबर 2030 दिन शुक्रवार, आपके पद में बदलावा आपके काम को भी बदल सकता है, अपने काम में आपको अधिक अधिकार प्राप्त होंगी, आपका नेत्रित तो मुल्यवान और ज माक में वी रोधावास में एसूस कर शकती हैं, कुछ समय अकेली अपने लिए व्यतित करें, अज आपको अपने जरूरी काम समाप्त करनी के आवशकता है, गल्ती करना बुरा नहीं है, पर उससे सीखना लेना बुरा है, आज अब बच्चों के भविश्य को लेकर कुछ न इस्ता सकता है, किसी बिबात में पस्तानी की वज़े से खुद के ले विश्वास कमना होने दे, वर्तमान में बदलाव करना मुस्किर रहेगा, अपने करतवे और जिम्यदारियों को ठीक से निभानी की कोशिश करें, पुरानी बातों के कारण कोई वैक्ती आप पर दबा आनी की कोशिश कर सकता है, श्टॉक मारकेट में नुक्शान होनी की शमभाव नहीं, रिलेशंसिब Direction City के कारण से भबार बर बिगड़ सकती है, इससे इईटी दूर करनी की कोशिश करें, शवधानिया, क्रोध आने ज limits अपनी भवनामाओं पर काबु रखें क्योंकि बात करते हैं लव लाइफ की शाहत में नोग जोग होती रहती है बस इन्हें गंभीर ना सुच बस इन्हें गंभीर ना होने दे और शमय रहते भी अपनी मत भेदों को दूर कर लें धन के जुड़े मामलों को रुमैंस से दूर रखें भाय बहन और पडूश्यों की मदद के के लिए आप हमेशा तैयार रहते हैं यहां आपके जीवन का एक ऐसा चड़न है जब आपका ध्यान नीजी जीवन से हटकर स्वेम पर भी होगा आज आप पुद के लिए कुछ स्पेसल करेंगे जैसे अपने शौक को पूरा करना या अपने किसी खास से मुलकात वहना आत् अपने बारे में सोचेंगे और साथ में यह योजनाये बनाएंगे कि कैसे कारिस्थल पर अपनी स्थिति और प्रशुद्धी को बढ़ाया चाए सारवजिनिक मामलों में आपका अधिक समय गुजरीगा प्रतिदुन्दी आपको नुक्षान पहुचा सकती हैं इसलिए सतर करें पुरुसकार और अच्छे परिणामों के लिए अविप्रतिक्षा करें आज आप बेहत संदेश शिल मैसुस कर शकती हैं आपकी दिल और दिमाग में भी मत भेद हो सकता है ऐसे में जीत आपकी भावनाओं की होगी कुछ समय अकेले में समय बिताएं और अपने शोग क पूरा करें अपने प्रात्मिक्ताओं को रिसेट करें और कौन सा काम कैसे करना चाहिए इसका सबसे अच्छा तरीका ढूंडें बात करते हैं सेहत की यदि किसी कारण वर्ष बाहर जाना पड़े तो अपना खाने पीने का समान अपने पास ही रखें अत्यतिक तलाब हुना तथ मसाले दार पान पान से परहेच करें तो जाद अच्छा रहेगा इसे डिटी के कारण सेहत बार बार भी बिगड़ सकती है इसे डिटे दूर करने की पूरी कोशिश करें आज का उपपाए आज अब गरीबों को चामल का दान करें शुब रहेगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रहें आपका दे शुब हूँ